मैं Sajjan Singh यादव, सहायक आचार्य इतिहास, राजकीय महाविद्यालय कोटपूतली। प्रिय विद्यार्थियों, बीए पार्ट प्रथम वर्ष इतिहास विषय के विद्यार्थियों हेतु प्रस्तुत वीडियो का विषय है ऋग्वैदिक आर्यों का धर्म एवं धार्मिक विश्वास। देखिए, ऋग्वैदिक आर्यों का सामाजिक आर्थिक जीवन जितना सरल था, धार्मिक जीवन उतना ही अधिक विशद और जटिल था। यहाँ में प्रारंभ में बहुदेववाद के दर्शन मिलते हैं। यास्क के निरुक्त में देवताओं की संख्या मात्र तीन बताई गई है। पृथ्वी में अग्नि, अंतरिक्ष में इंद्र या वायु तथा आकाश में सूर्य। ये तीन देवता तीन लोकों के स्वामी थे। ऋग्वेद में एक अन्य स्थल पर प्रत्येक लोक में ग्यारह देवताओं का निवास मानकर उनकी संख्या तैंतीस कही गई है। आर्यों के प्रधान देवता प्राकृतिक शक्तियों के प्रतिनिधि हैं, जिनका मानवीकरण किया गया है। ऋग्वैदिक देवताओं को तीन वर्गों में विभक्त किया जा सकता है। जैसे पहला है पृथ्वी के देवता, इसमें पृथ्वी, अग्नि, सोम, बृहस्पति, आपानपात, मातृ अश्विन तथा नदियों के देवता हैं। अंतरिक्ष के देवताओं में इंद्र, रुद्र, वायु, वात, पर्जन्य, आप, यम, प्रजापति, अदिति आदि हैं। और आकाश के देवताओं में दोष, वरुण, मित्र, सूर्य, सवित्री, पूषन, विष्णु, आदित्य, उषा और अश्विन हैं। इसके अतिरिक्त कुछ अमूर्त भावनाओं के द्योतक देवता भी हैं, जैसे श्रद्धा, मन्यु, धात्री, विधात्र आदि। ऋग्वैदिक मंडल में पुरुष देवताओं की संख्या अधिक है। कुछ देवियों के नाम भी मिलते हैं। सिंधु नदी को देवी के रूप में मान्यता दी गई है। जंगल की देवी को अरण्य कहा गया है। वाग्देवी सरस्वती की भी स्तुति की गई है। समस्त देव समूह में इंद्र, वरुण तथा अग्नि का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान है। इंद्र को विश्व का स्वामी कहा गया है। वह प्रधानतः युद्ध का देवता है। आर्यों का विचार था कि उसी ने असुरों पर विजय दिलाई है। इंद्र की प्रमुख संज्ञा पुरंदर थी। वह मेघों को रोककर जल की वर्षा करता था। वरुण जगत का नियंता, देवताओं का पोषक तथा ऋत का नियामक था। वह आकाश, पृथ्वी तथा सूर्य का भी निर्माता था। वायु उसका श्वास था तथा ऋतुओं को नियमित करने का कार्य वरुण के द्वारा ही किया जाता था। वह सभी मनुष्यों के कार्यों का निरीक्षण सूर्य रूपी नेत्र से करता है तथा पापियों को अपने पास में आबद्ध कर लेता है। उसे जल का भी स्वामी कहा गया है। ऋग्वेद में लगभग एक चौथाई सूक्त इंद्र को समर्पित हैं। वैदिक काल में के बाद वरुण का महत्व घट गया, वह एकमात्र जल का देवता रह गया। पृथ्वी के देवता में अग्नि का महत्व सबसे अधिक था। कुछ स्थानों पर उसे धोष तथा पृथ्वी का पुत्र कहा गया है। इसी के द्वारा यज्ञ संपन्न होते थे तथा यही आहुतियों को देवताओं तक पहुँचाने का कार्य करता था। दैनिक कार्यों में अग्नि का उपयोग था। इसी के द्वारा दाहकर्म किया जाता था। अग्नि का संबंध विभिन्न देवताओं से जोड़ा गया। अग्नि को सूर्य का ही रूप कहा गया है। वह चर अचर का ज्ञाता है, इसलिए इसे जाति वेदस कहा गया है। सूर्य के समान सर्वद्रष्टा होने के कारण उसका नाम भुवन चक्षु है। वह राक्षसों, पिशाचों आदि का विनाशक तथा मनुष्यों का मित्र एवं रक्षक था, जिसके कारण उसे पिता, बंधु या मित्र भी कहा गया है। शीत, रोग, अंधकार, हिंसक पशु सभी उसके भय से दूर भागते थे। इस प्रकार अग्नि का महत्व विविध प्रकार का था। अग्नि के बाद पृथ्वीवासी देवताओं में सोम महत्वपूर्ण था। यह देवताओं का प्रमुख पेय भी था, जिसमें देवत्व का आरोपण किया गया है। वह आनंद तथा प्रफुल्लता का देवता बन गया। आकाश के देवताओं में सूर्य सर्वप्रमुख थे, जिनकी स्तुति पूरे दस सूक्तों में की गई है। उन्हें सर्वदर्शी एवं स्पष्ट कहा गया है। सविता उन्हीं का एक रूप है। अश्विन नाम के दो युग्म देव देवता देवों के कुशल चिकित्सक कहे गए हैं। उन्हें नासत्य कहा जाता है। इंद्र, अग्नि और सोम के पश्चात सर्वाधिक सूक्त इन्हीं को समर्पित हैं। ऋग्वैदिक आर्यों ने अपने देवताओं की कल्पना मनुष्य रूप में की तथा उनमें समस्त मानवोचित गुणों को आरोपित किया। देवता तथा मनुष्य में मुख्य अंतर यह था कि देवता अमर माने गए, जबकि मनुष्य मर्त्य हैं था। देवता मनुष्यों की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली होते थे तथा उनमें मनुष्यों जैसी दुर्बलताएँ भी नहीं होती थी। सोमरस देवताओं का मुख्य पेय कहा गया है। रुद्र के सिवाय अन्य देवताओं का स्वरूप मंगलकारी बताया गया है। वे आसुरी शक्तियों का दमन करते हैं तथा प्रकृति की व्यवस्था के नियामक हैं। सज्जनों को पुरस्कृत एवं दुर्जनों को दंडित करना उनका कार्य है। उनका निवास स्थान स्वर्ग अथवा विष्णु का तृतीय पद बताया गया है, जहाँ सोमरस पान करते हुए वे सुखपूर्वक निवास करते हैं। इस देव समूह में सर्वप्रधान देवता कौन है, यह निर्धारित करना कठिन है। ऋग्वैदिक ऋषियों ने जिस समय जिस देवता की प्रार्थना की, उसे ही सर्वोच्च मानकर उसमें संपूर्ण गुणों का आरोप कर दिया है। मैक्समूलर महोदय ने आर्यों की इस प्रवृत्ति को हीनोथिज्म कहा है।
यहाँ उल्लेखनीय है कि ऋग्वैदिक देवता प्रधानतः पुरुष देवता हैं। कभी कभी देवताओं की कल्पना पशु रूप में भी मिलती है, जैसे इंद्र या धोस को वृषभ एवं सूर्य को अश्व के रूप में कल्पित किया गया है। परंतु इससे ऐसा समझ लेना कि ऋग्वैदिक आर्य पशुओं की भी पूजा करते थे, यह उचित नहीं होगा। किसी पशु को पूर्वज मानकर उसे पवित्र और देवता मानने का विश्वास भी ऋग्वेद में नहीं मिलता है। कहीं कहीं इंद्र की मूर्ति को शत्रुओं से रक्षा करने वाली कहा गया है। इसे, इससे ताबीज में विश्वास की कुछ झलक हमें ऋग्वेद में प्राप्त होती है। देवताओं की उपासना यज्ञों के द्वारा की जाती थी। यज्ञ में दूध, अन्न, घी, मांस, सोम की आहुतियाँ दी जाती थी। यज्ञ विधि विधान अत्यंत जटिल थे। ऋग्वेद में धर्म शब्द विधि के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। इसका संबंध नैतिकता से नहीं है। धर्म के अतिरिक्त हमें दूसरा शब्द ऋत मिलता है। जीसी पांडे ऋत की व्युत्पत्ति री धातु से मानते हुए इसका अर्थ गति और गति का मार्ग, हेतु और लक्ष्य बताते हैं। सभी देवताओं का संबंध ऋत से माना गया है। ऋत का अर्थ है सत्य तथा अविनाशी सत्ता। ऋग्वेद में इसकी बड़ी सुंदर कल्पना मिलती है। बताया गया है कि सृष्टि के आदि में सर्वप्रथम ऋत की ही उत्पत्ति हुई, फिर रत्रि जन्मी, फिर तरंगित समुद्र, तरंगित समुद्र से संवत्सर का जन्म हुआ। जंगम विश्व के स्वामी ने दिन तथा रात्रि बनाई। विधाता ने सूर्य और चंद्र को <clears throat> पूर्ववत संकल्पित किया। आकाश और पृथ्वी, अंतरिक्ष तथा सूर्य को भी बनाया। इस प्रकार ऋत के द्वारा विश्व में सुव्यवस्था एवं प्रतिष्ठा स्थापित होती है। यह विश्व की व्यवस्था का नियामक है। देवता ऋत के स्वरूप हैं अथवा ऋत से उत्पन्न होते हैं तथा वे अपनी दैवी शक्ति के द्वारा ऋत की रक्षा करते हैं। ऋग्वेद में देवोपासना का जो मुख्य उद्देश्य था वो भौतिक कल्याण, जैसे युद्ध में विजय, अच्छी खेती, संतान प्राप्ति आदि था। उपासना का लक्ष्य पारमार्थिक सुख नहीं था। देवता आहुतियों द्वारा प्रसन्न होते तथा फल प्रदान करते थे। कुछ यज्ञ अत्यंत विस्तृत एवं खर्चीले होते थे, जिनका अनुष्ठान सामान्य मनुष्य के वश की बात नहीं थी। सोमयज्ञ ऋग्वैदिक आर्यों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं प्रसिद्ध यज्ञ था, जिसका विस्तृत विवरण मिलता है। यह एक दिन दो दिन से बारह दिन अथवा तेरह दिनों से लेकर एक हज़ार वर्ष तक संपन्न होने वाला यज्ञ था। इसके लिए तीन तीन वेदियों अथवा अस्थियों, बहुसंख्यक पुजारियों जिनमें चार प्रधान होते थे की आवश्यकता पड़ती थी। चूँकि इसमें सोमल, सोमलता के रस की आहुति दी जाती थी, अतः इसका नाम सोमयज्ञ अथवा सामयज्ञ पड़ गया। इसकी व्यसाध्यता के कारण केवल राजन्य और संपन्न वर्ग के लोग ही इसे संपन्न कर पाते थे। ऋग्वेद का दृष्टिकोण स्पष्टतः कुलीनतंत्रीय था, जिसमें जनता के लिए उपयुक्त लोकप्रिय धर्म बहुत कम मिलता है। परंतु देवताओं की बहुलता एवं कर्मकांडों की जटिलता बहुत दिनों तक नहीं चल सकी। शीघ्र ही ऋग्वैदिक ऋषियों ने बहुदेववाद को चुनौती दी। देवताओं की संख्या कम करने के लिए कुछ को मिलाकर एक ही श्रेणी में किया गया। पृथ्वी तथा आकाश को मिलाकर ध्यावा पृथ्वी नाम दिया गया। मित्र वरुण उषा रात्रि को संयुक्त किया गया। मरुतों, आदित्यों तथा अश्विनों की भी एक ही श्रेणी मानी गई, किंतु उन्हें इतने से ही संतोष नहीं हुआ। वे तो सर्वोच्च देवता की खोज करना चाहते थे। उनकी जिज्ञासा बढ़ती गई तथा अपने चिंतन के अंतिम स्तर पर उन्होंने यह जान लिया कि सत्य एक है और ज्ञानी लोग उसे अनेक नामों से पुकारते हैं, जैसे अग्नि, यम, मातृशिवा आदि। प्रसिद्ध पुरुष सूक्त में ऋग्वैदिक ऋषि संपूर्ण जगत को एक रूप में देखते हैं। सृष्टि को विराट पुरुष के आत्मयज्ञ का परिणाम बताया गया है। उसे विश्वकर्मा, हिरण्यगर्भ या प्रजापति, अदिति आदि नाम दिए गए हैं। मानव चिंतन के इतिहास में यह अद्वैतवाद की प्रथम अनुभूति है। इसके अनुसार विराट पुरुष सहस्र सिर नेत्र तथा सहस्र पैरों से युक्त है। वह संपूर्ण पृथ्वी में व्याप्त है तथा उसमें दस अंगुल भी परे नहीं है। जो कुछ भी है तथा होने वाला है, वह सब पुरुष ही है। वही अमृतत्व का स्वामी है। अन्न से पोषित होने वाले समस्त प्राणियों में उसी की सत्ता है। उसकी इतनी महिमा थी कि उससे भी महान वह पुरुष था। समस्त विश्व उसका एक पाद है तथा उसका तीन पाद बाहर अंतरिक्ष में है। उसके एक पाद से समस्त भूत व्याप्त हैं तथा तीन पाद द्युलोक स्थित अमृत हैं। यही चारों ओर चराचर जगत में व्याप्त है। इसी प्रकार एक अन्य सूक्त में बताया गया है कि समस्त देवताओं के भीतर वर्तमान सामर्थ्य एक ही है। ऋग्वेद के नासदीय सूक्त में निर्गुण ब्रह्म का वर्णन प्राप्त होता है। देवताओं को असुर कहा गया है। कालांतर में यह शब्द राक्षसों का सूचक हो गया। ऋग्वैदिक आर्यों के परलोक विषयक विचार अधिक स्पष्ट नहीं है। एक स्थान पर मृत आत्मा को यम द्वारा शासित लोक में शांतिपूर्वक सुख के साथ निवास करने वाला कहा गया है। स्वर्ग की बड़ी सुंदर और मनोरम कल्पना ऋग्वेद में मिलती है। बताया गया है कि वहाँ दिन रात जल सभी सुंदर तथा आनंददायक होते हैं। वहाँ मनुष्य बलिष्ठ तथा सुंदर शरीर प्राप्त करता है और उसका शरीर सभी प्रकार की दुर्बलताओं आदि व्याधि से मुक्त हो जाता है। पुण्यकर्मी प्राणी अपने यज्ञ आदि कर्मों का फल वहाँ प्राप्त करते हैं। वहाँ अश्वत्थ वृक्ष है जिसके नीचे यम देवताओं के साथ पान करते हैं। नरक की कल्पना दुष्कर्मियों के लिए दंड के स्थान के रूप में की गई है। ऐसा लगता है कि लोग पाप कर्म के दुष्परिणामों से डरते थे। पाप ऋत के उल्लंघन से पैदा होता था। ऋत के मार्ग को श्रेष्ठ मार्ग कहा गया है। देवताओं की उपासना, यज्ञीय विधि विधानों का अनुष्ठान तथा ईश्वर की इच्छा के अनुकूल आचरण करना, यही नैतिक जीवन के आदर्श थे। ऋग्वैदिक ऋषियों के विचार पूर्णतः आशावादी थे, जिसमें निराशावाद की कोई झलक नहीं मिलती है। जीवन चाहे सत्य रहा हो या झूठ, वे उसका पूर्ण उपभोग करना चाहते थे। ऋग्वेद दीर्घ आयु, रोगों से मुक्ति, वीर संतति, धन, शक्ति, खान पान की अधिकता, शत्रुओं पर विजय आदि की प्रार्थनाओं से भरा है। ऋग्वैदिक ऋषि, ऋषियों ने जीवन को बंधन मानकर उसके सुखों की उपेक्षा करने का कभी प्रयास नहीं किया और न ही काया क्लेश आदि में विश्वास किया। प्रस्तुत वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।